Hey what's up guys this is Vivek back again with another video and you are watching Hello Educated I mean Hello Educated Actually in the last video we saw all about computer language and programming language but in this video I am gonna to introduce the C language तो चलिए बिना टाइम फोड़े श्टार्ट कर लेते हैं तो पहली वीडियो हमने computer language और programming language के बारे में बताया था चाहां हमने last में ये कहा था कि C यहां पर स्टार्ट करने वाले हैं तो इससे पहले मैंने सोचा कि उन्हें छोटी सी वीडियो बना दी जाए 5-6 मिनट की जिसमें हम introduction to C programming language ठीक है तो introduction to C programming language जिसमें बहुत सारे के क्यों C बनाई गई किसने बनाई कब बनी ये सारे questions के answer आपको मिल जाएंगे जो बहुत ही basic है ठीक है तो C programming operating system को बनाने के लिए design या फिर developed की गई थी जिससे एक बाद में operating system बनाए गया जिसका नाम रखा ही अब सभी जानते हैं यू एन आई एक्स अगर बात करें कि C language कौन सी language में written है तो C language was created from ALGOL, BCPL and B तो अगर हम बात करें कि ALGOL, ALGOL यानि father of all the programming language क्योंकि ALGOL सबसे पहले आई थी इससे पहले कोई programming language नहीं थी अब ALGOL की full form की तो बात ही मत कर देना मुझसे क्योंकि ALGOL जो है वो European language को जादा यूज करती थी तो उसकी full form European language में है लेकिन हमने यहाँ पे इसको algorithmic language का आई तो ALGOL हमने देख ली father of all programming language क्योंकि सबसे पहले आई थी पर यह 1960 में आई थी ठीक है यानि 1960 से पहले कोई language नहीं आई अब after that in 1967 a new programming language was developed was VCPL VCPL means basic combined programming language तो BCPL was designed and developed by Martin Richard और इसका जो reason था बनाने का BCPL लिखने का जो reason था वो था एक software बनाना था या फिर system software बनाना था बस basic reason था तीक है यानि ALGOL के बाद हमारी language लेंगेज आई BCPL आप्टर सेविनियर ठीक है अब जस्ट आप्टर थ्री यर्स इन नाइन्टेन सेवेंटी आर निव प्रोग्रामिक लेंगेज काल्ड वी वाज इंट्रोडूश्ट वाई के थॉंसन यानि जो भी लेंगेज थी वह उसमें और वी फीचर थे और अब BCPL के सारे फीचर थे यानि BCPL में कई और फीचर्स जोड़के लेंगेज बनी हमारी बी तो यहां पर हमने देख लिया कि है यह यूरोपियन लैंगेज जादा फॉलो करती थी तो इसकी फुल फॉल फॉर्म सी में है लेकिन इसको अल्गृत्मिक लेंगेज का आए और उसके बाद वीचिपील आया बीचिपील कंप्रोग्रामिंग लेंगेज एंड वी ठीक है अब इसके बाद हम बात करें कि जो आज घंगर की यह कोई लिकव कि यहाद Central पिर चीज यह फिर देखिए है जो भी आप्टीक तो C programming language is procedural programming language यानि इसमें जो भी coding होती है वो उस हिसाब से होती है कि output कैसा हमें दिखना चाहिए है तो जैसे जैसे output हमें चाहिए वैसे वैसे input होगा ठीक है C programming language developed at AT&T's Bell laboratory of US in 1972 वाइड़ानिस रिची तो डैनिस रिची इस दा फादर ओफ सी programming language एंड वी इस दा मदर ओफ सी programming language तो इस वीडियो में बस इतना ही है अगर हम highlight करें तो कुछ चीजों को करना है वह है कि BCPL की full form क्या है या फिर बी language किस से बनी है और बस दो चीज़ें याद करनी है कि बी इस दा mother of C language एंड डैनिस रिची इस दा father of C language ठीक है बस दो चीज़ें और तीसरी अगर यह देखें कि किस से मिलके बनी है तो BCPL या ALGOL भूल भी जाएं लेकिन B को हमेसा याद रखना है ठीक है बस इस वीडियो में इतना ही है आगे हमें स्टार्ट करेंगे structure of C language और महां से हमारी स्टार्ट हो जाएगी इस वीडियो में इतना ही है वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक बटन दबाएए और दोस्तों को सेर कर दीजिए जिसे यह नहीं है ठीक है उनकी हेल्प कीजिए और बस भाई अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो मिल अगली वीडियो में तब तक के लिए हाव गोड टाइम